नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है आज आप सभी का हमारे दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल के आज के इस नए वीडियो में। मैं अभिषेक मिश्रा आज आप सभी लोगों के लिए Class 6 की NCERT History के क्वेश्चंस को लेकर के आया हूं और आज हम Class 6 की NCERT History के लास्ट चैप्टर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। अभी तक हम चैप्टर 1 से लेकर के 11 तक के क्वेश्चंस को देख चुके हैं। सभी चैप्टर्स में हमने प्राचीन भारत का इतिहास देखा है और ये सभी हमारे UPSC की प्रीलिम परीक्षा 2020 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और खास करके हम इसी के लिए इसी के इस परीक्षा को मद्देनजर रखते हुए सभी प्रश्नों को लेकर के आते हैं। और आजकल जो भी Videos आ रहे हैं आपकी UPSC की प्रीलिम परीक्षा 2020 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस चैप्टर को। इससे पहले अगर आप लोगों ने पीछे के Videos को नहीं देखा है तो जरूर देखिएगा और साथ ही साथ जिन लोगों को NCERT के नोट्स चाहिए हैं वो लोग हमें व्हाट्सएप पर मैसेज करके NCERT के नोट्स को ले सकते हैं। WhatsApp number description box में दिया गया है और आप लोग वीडियो के एंड में भी इसका नंबर Whatsapp number देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के इस चैप्टर का नाम है इमारतें, चित्र तथा किताबें। अर्थात आज के इस चैप्टर में हमको पुरानी जो इमारतें हैं, ठीक है, इनके विषय में, पुराने जो चित्र मिले हैं इनके विषय में, जो पुरानी किताब हैं, जो पुराने पुराण हैं, ठीक है, इनके विषय में हमको जानकारियां मिलेंगी। तो चलिए शुरू करते हैं, क्योंकि जो हमारी इमारतें हैं पुरानी, ठीक है, चित्र हैं, किताबें हैं, इनसे रिलेटेड काफी सारे प्रश्न हमसे पूछे जा सकते हैं किसमें, UPSC की परीक्षा में, क्योंकि ये हमारी धरोहर है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला प्रश्न पूछा गया है मरहौली, जो कि दिल्ली में है, इसमें कुतुब मीनार के परिसर में खड़ा एक लौह स्तंभ जिसमें आज तक जंग नहीं लगी है, इसका निर्माण लगभग कितने वर्ष पूर्व हुआ था? ऑप्शन ए 1500 वर्ष पूर्व, ऑप्शन बी 2000 वर्ष पूर्व, ऑप्शन सी 1000 वर्ष पूर्व, ऑप्शन डी 1800 वर्ष पूर्व। तो आपको बताना है कि इसका निर्माण आज से कितने वर्ष पूर्व हुआ था लगभग में। चलिए इसका आंसर अब हम आपको देते हैं। इसका आंसर ए बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात इसका निर्माण आज से लगभग 1500 वर्ष पूर्व हुआ था। इसकी व्याख्या पूरी यहाँ पर दी जा रही है। मरहौली का लौह स्तंभ जिसमें आज तक जंग नहीं लगी है, ये दिल्ली में कुतुब मीनार के परिसर में खड़ा है। इसका निर्माण लगभग 1500 वर्ष पूर्व हुआ था। अब यहाँ पर लगभग क्यों दिया जा रहा है? क्योंकि इसका निर्माण कब हुआ था ये हमको एक्चुअल पता नहीं, क्योंकि उस पर एक्चुअल डेट लिखी नहीं है, ठीक है। तो इसका लगभग में ही कहा जा सकता है ये आज से लगभग 1500 वर्ष पूर्व इसका निर्माण हुआ था। और इसकी जो ऊंचाई है ये 7.2 मीटर, इसका जो वजन है वो 3 टन से भी अधिक, अर्थात आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। अब इस पर खुद एक अभिलेख से हमको इसके बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है, इसके बनने के समय की जानकारी मिलती है। और जिसको बनवाया था इसमें चंद्र नाम के एक शासक की जिक्र दिया गया है, तो संभवतः गुप्त वंश के शासक रहे होंगे ये, और इन्होंने इसको बनवाया होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2 को, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऐसे प्रश्न आप सभी लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। ये पूरे चैप्टर के वो प्रश्न नहीं है जो कि चैप्टर के लास्ट में दिए गए थे, ये वे वाले प्रश्न है जो कि चैप्टर के मुख्य बिंदु हैं पूरे चैप्टर में, उनसे छठे हुए प्रश्न है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 2 दिया जा रहा है कि स्तूपों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं। पहला कथन दिया जा रहा है स्तूप का शाब्दिक अर्थ टीला होता है। दूसरा कथन है, स्तूप का आकार कभी गोल या लंबे तो कभी बड़े या फिर छोटे होते हैं। या फिर ऑप्शन इसके बाद में तीसरा कथन दिया जा रहा है, सभी स्तूपों के भीतर एक छोटा सा डिब्बा रखा रहता है। इसके बाद में जो चौथा कथन है वो दिया जा रहा है कि स्तूप प्रायः धातु मंजूसा के ऊपर रखा मिट्टी का टीला होता है। ये बात कुछ आपको पच नहीं रही होगी कि धातु मंजूसा के ऊपर रखा हुआ मिट्टी का टीला होता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसके उत्तर क्या होगा। इसके चारों ही कथन सही दिए जा रहे हैं, ठीक है, चारों ही कथन सही हैं। तो आप अब इसको समझ लीजिए कि धातु मंजूसा किसे कहते हैं, ठीक है। तो उपरोक्त चारों कथन सत्य हैं। धातु देखिए स्तूप का शाब्दिक अर्थ होता है टीला, ठीक है। अब स्तूप का आकार कभी गोल या लंबे तथा कभी छोटे होता है, ठीक है। जो स्तूप होते हैं इसका आकार कभी गोल होगा, कभी लंबा होगा, कभी छोटा होगा या कभी बड़ा होगा, ठीक है। किसी प्रकार का स्तूप मिल सकता है। सभी स्तूपों में बुद्ध या उनके अनुयायियों के शरीर के अवशेष तथा अवशेष अथवा उनके द्वारा प्रयुक्त के कोई भी चीज एक डिब्बे में रखी जाती है। अर्थात जो स्तूप में हमको छोटा सा डिब्बा मिलता है, इसमें क्या होता है, जो बुद्ध के अनुयायी हैं या फिर जो बुद्ध हैं, ठीक है, इनके शरीर के कुछ अवशेष होंगे, उनके दांत होंगे या फिर कोई हड्डी होगी या फिर उनके द्वारा प्रयोग की गई कोई चीज हो, जैसे कि उनका कपड़ा है, ठीक है, उसमें रखी हुई मिलती हैं, जिसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं धातु मंजूसा। जो इनमें डिब्बे में रखी हुई चीज मिलती है इसको कहते हैं धातु मंजूसा, ठीक है। अब इसके बाद में इस स्तूप, स्तूप प्राय इन्हीं धातु मंजूसा के ऊपर रखा मिट्टी का टीला होता है। बाद में टीला एक, बाद में टीला एक को, टीला एक को ईंटों से ढक ढक दिया गया। अर्थात जो बाद में टीला थे पहले इसको ईंटों से ढक दिया गया और बाद के काल में उस गुंबद नुमा ढांचे को तरासते तरासे हुए पत्थरों से ढक दिया गया था, ठीक है। तो इसमें ये पूरी क्रिया हुई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन को। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तीन में भी चार कथन दिए जा रहे हैं जो कि स्तूपों के संदर्भ में ही है और आपको बताना है कि इन चारों कथनों में से कौन से कथन सत्य नहीं है, अर्थात चारों कथनों में से कौन सा कथन सत्य नहीं है। पहला ऑप्शन दिया जा रहा है, अर्थात पहला कथन दिया जा रहा है, प्रायः स्तूपों के चारों ओर परिक्रमा करने के लिए एक वृत्ताकार पथ बना होता था जिसे प्रदक्षिणा कहते थे हैं, ठीक है। इसके बाद में दूसरा कथन दिया जा रहा है, प्रदक्षिणा पथ को रेलिंग से घेर दिया जाता था जिसे वेदिका कहते हैं। तीसरा कथन है, वेदिका में प्रवेश द्वार नहीं होते थे। इसके बाद में चौथा कथन दिया जा रहा है कि रेलिंग तथा रोपण, रेल, रेलिंग तथा तोरण, तोरण किसे कहते हैं, दरवाजे को, ठीक है। रेलिंग तथा तोरण प्रायः मूर्ति कला के मूर्ति कला की सुंदर कलाकृतियों से सजे होते हैं, ठीक है। तो आपको बताना है कि इन चारों कथनों में से कौन से कथन गलत है, अर्थात या फिर कौन सा कथन गलत है।
चलिए आगे बढ़ते हैं और आपको इसका आंसर देते हैं। इसमें से जो कथन एक, दो और चार दिए जा रहे हैं, ये तीनों कथन सत्य हैं, अर्थात एक, दो और चार, ये ये तीन कथन सत्य हैं। इसमें जो तीसरा कथन दिया जा रहा है ये वाला गलत है, ठीक है। तो आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। कथन एक, दो और चार सत्य हैं, परंतु कथन तीन गलत है, क्योंकि वेदिका में प्रवेश द्वार बने होते थे। जो वेदिका है इसमें प्रवेश द्वार बने होते थे। रेलिंग तथा तोरण, तोरण तोरण अर्थात जो गेट होता था, ठीक है, रेलिंग तथा तोरण प्राय मूर्ति कला की सुंदर कलाकृतियों से सजे होते थे। उदाहरण के लिए अमरावती, अमरावती यहाँ पर एक उदाहरण दिया जा रहा है, अमरावती से लगभग अमरावती जो ये आज से लगभग 2000 वर्ष पूर्व की है, ठीक है। तो अमरावती से प्राप्त स्तूप को सजाने के लिए शिलाओं पर चित्र उकेरे गए थे। स्तूप निर्माण में राजा के अलावा व्यापारी, कृषक और श्रमिक भी योगदान देते थे। जैसे हाथी दांत का हाथी दांत का काम करने वाले श्रमिकों ने संघ में संघ ने जो श्रमिकों के संघ होते थे जो कि हाथी दांत का काम किया करते थे, यहाँ पर एक उदाहरण दिया जा रहा है कि उन्होंने क्या किया था, सांची के एक अलंकृत प्रवेश द्वार जो कि तोरण कहा जाता है, तोरण को बनाने में अपना खर्च दिया था, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इसका क्वेश्चन नंबर चार। प्रश्न संख्या चार आप सभी लोगों के समक्ष है। पूछा जा रहा है कि पूर्व मध्यकालीन आरंभिक हिंदू मंदिरों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं। पहला कथन दिया जा रहा है, इन मंदिरों में विष्णु, शिव तथा दुर्गा जैसी देवी देवताओं की पूजा होती थी। दूसरा कथन है, मंदिर का सबसे महत्वपूर्ण भाग गर्भगृह होता था। तीसरा कथन है, मंदिर के मंडप में मुख्य देवी देवताओं की मूर्ति को रखा जाता था। चौथा कथन है, गर्भगृह के ऊपर काफी ऊंची ऊंचाई तक निर्माण किया जाता था जिसे शिखर कहते हैं, कहते थे, ठीक है। तो आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा कथन गलत है, ठीक है, या फिर कौन से कथन सत्य हैं, तो कुछ भी बताइएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अभी आपको इसका आंसर देते हैं। आप लोग आंसर दे, जब आंसर दिया करें तो Videos को पॉज कर लिया करें और फिर आंसर को दिया करें, अर्थात वीडियो को रोक लिए और फिर आंसर दिया करें, ठीक है। चलिए इसका आंसर है वो ये है कि कथन एक, दो और चार सत्य हैं, कथन तीन गलत है, ठीक है। इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। मंदिर का जो सबसे महत्वपूर्ण भाग था वो गर्भगृह कहलाता था, ठीक है, जहां पर मुख्य देवी देवताओं जैसे कि विष्णु है, शिव है और दुर्गा है आदि को रखा जाता था, ठीक है। अब इस स्थान पर पुरोहित जो थे वो धार्मिक अनुष्ठान भी करते थे, कहां पर? गर्भगृह में, और भक्त जो थे वो पूजा भी यहीं पर किया करते थे गर्भगृह में, ठीक है। अब जो गर्भगृह है इसको पवित्र स्थान दिखाने के लिए अक्सर उसके ऊपर शिखर बनाए जाते थे, कुछ इस प्रकार से, ठीक है, जो कि आजकल भी आप लोग देखते हैं, ठीक है, शिखर बनाए जाते थे। उदाहरण के लिए भीतर गांव, भीतर गांव के मंदिर अधिकतर, भीतर गांव के मंदिर, ठीक है, एक यहाँ पर उदाहरण दिया जा रहा है भीतर गांव का मंदिर जहां पर ये पहला बनाया गया था, ठीक है, जो कि आपको NCERT में इसका चित्र भी मिल जाएगा। अधिकतर मंदिरों के अधिकतर मंदिरों में मंडप नाम की एक जगह होती थी, ठीक है। मंदिर में जो मंडप होता था यहाँ पर मुख्य देवी देवता ना रख करके, ये वाला कथन गलत है, क्या होता था यहाँ पर एक सभागार होता था जहां पर इकट्ठा होकर के लोग जो होते यहाँ पर लोग इकट्ठा हुआ करते थे, ठीक है। अब इसके विषय में यहाँ पर एक पॉइंट भी दिया जा रहा है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है।
दिया जा रहा है कि आरंभिक हिंदू मंदिरों में भीतर गांव, ठीक है, आरंभिक हिंदू, हिंदू मंदिरों में जो भीतर गांव है इसके मंदिर लगभग 1500 वर्ष पूर्व बनाए गए थे यहाँ पर। और एक है महाबलीपुरम, महाबलीपुरम के एकाश्मक मंदिर। एकाश्मक मंदिर किसे कहते हैं? एकाश्मक मंदिर उसे कहते हैं जो कि एक ही पत्थर के टीले को काट करके बनाया जाता है, उसमें कोई ईंटें नहीं लगाई जाती, उसको जो तो काट करके बनाया जाता है, ठीक है। और इसके बाद में ऐहोल का दुर्गा मंदिर जो कि लगभग 1400 वर्ष पूर्व बनाया गया था, आदि बहुत ही प्रसिद्ध हैं, ठीक है, ये तीनों बहुत ही प्रसिद्ध हैं। एकाश्म मंदिरों की विशेषता ये होती है कि इन्हें एक विशाल शिलाखंड को ऊपर से नीचे की ओर तराश कर बनाया जाता है। जैसे कि आप लोग मूर्ति को देखते हैं, जैसे मूर्ति बनाई जाती है, कुछ इसी प्रकार से पहले मंदिरों को बनाया जाता था, ठीक है, उसको कहा जाता था विशाल जो तो ए, उसको कहा जाता है एकाश्म मंदिर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो आप सभी लोगों से उम्मीद है कि आप सभी लोग इसका आंसर हमें अवश्य देंगे। क्वेश्चन नंबर पांच पूछा जा रहा है कि पुराणों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं। पहला कथन दिया जा रहा है पुराण का शाब्दिक अर्थ प्राचीन, ठीक है। इसके बाद में दूसरा कथन दिया जा रहा है कि पुराणों में विष्णु, शिव, दुर्गा या पार्वती जैसे देवी देवताओं से जुड़ी कहानियां हैं। तीसरा कथन दिया जा रहा है इनमें पूजा इनमें पूजा विधियां तथा इनमें पूजा विधियों के साथ साथ संसार की सृष्टि तथा राजाओं के बारे में कहानियां हैं, जो पुराण है इनमें, ठीक है। इसके बाद में चौथा प्रश्न दिया जा रहा है अधिकतर पुराण सरल संस्कृत श्लोक में लिखे गए हैं जिससे सब सब उन्हें सुन और समझ सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि इन चारों में से कौन से कथन सत्य हैं। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसमें आंसर दिया रहा है कि ये चारों कथन सत्य हैं, अर्थात उपरोक्त तो सभी कथन सत्य हैं। और पुराण जो हैं इनमें विष्णु, शिव, दुर्गा या फिर पार्वती जैसे देवी देवताओं की से जुड़ी कहानियां मिलती हैं हम लोगों को। अब इनमें इन देवी देवताओं की पूजा और विधियां दी गई हैं। इसके अतिरिक्त इनमें संसार की सृष्टि तथा राजाओं के बारे में भी हमको कहानियां हैं, ठीक है। इसके बाद में अधिकतर पुराण सरल संस्कृत श्लोक में लिखे गए हैं जिससे सब उन्हें सुन और समझ सकते हैं तथा शूद्र जिन्हें वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी और महिलाओं को अनुमति नहीं थी, ठीक है। ये क्या करते थे, स्त्रियां और शूद्र, इनको पढ़ने पहले वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी, लेकिन ये इन सबको सुन सकते थे। पुराणों का पाठ कौन करते थे? पुराणों का पाठ पुजारी जो कि मंदिर में रहते थे वो किया करते थे और जिसे लोग सुनते थे। पुराणों का शाब्दिक अर्थ प्राचीन है, ये पूर्व मध्य काल में लिखे गए थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर छह को। तो इसका तो आंसर आप सभी लोगों के समक्ष आ चुका है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये प्रश्न, आप सभी लोगों को याद होना चाहिए, कंठस्थ होना चाहिए, ठीक है। तो पुराणों की कुल संख्या कितनी है? ये जो हमारे पुराण इनकी संख्या कुल कितनी है? ऑप्शन ए चार, ऑप्शन बी दस, ऑप्शन सी अठारह, ऑप्शन डी बीस। तो इसका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात पुराणों की कुल संख्या अठारह है। मत्स्य पुराण में लिखा है कि केवल पुराण पहले एक ही था, ठीक है, कि पहले पुराण एक ही था, उसी से अन्य सभी पुराण निकले हैं। ब्राह्मण पुराण के अनुसार वेद व्यास ने पुराण संहिता का संकलन किया है, अर्थात जो वेद व्यास है, ठीक है, इसका संग इसने वेद व्यास जो है इन्होंने पुराण संहिता का संकलन किया है, अर्थात इसको रचना की इसकी, ठीक है। इसके बाद में विष्णु पुराण में लिखा है कि व्यास ने अपनी पुराण संहिता के और शिष्य अपनी पुराण संहिता को अपने शिष्य लोहम लोहम हर्ष को दी थी, ठीक है। उसके बाद में उग्र सभा उग्र सभा लोहम हर्ष के पुत्र थे। कौन? उग्र सभा। इन्होंने ये कौन थे? लोहमहर्ष के पुत्र थे और ये सभी पुराणों के संकलन से जुड़े हुए थे। अर्थात अब इसको पूरा समझ लीजिएगा, पूरा कालक्रम क्या है ये। इसमें दिया जा रहा है कि पहले पुराण कितने थे? पहले सिर्फ एक पुराण था, ठीक है। अब उससे ही सभी जो अठारह पुराण है ये निकले हैं, ठीक है। अब इसमें जो वेद व्यास है इन्होंने पुराण संहिता का संकलन किया है। अब इन्होंने जो वेद व्यास ने जो पुराण संहिता का संकलन किया है, इस पुराण संहिता को किसे दिया, ठीक है। तो विष्णु पुराण में से पता चलता है हमको कि वेद व्यास ने अपने पुराण संहिता का जो पुराण संहिता है इसको अपने शिष्य को दिया जिसका नाम था लोहम हर्ष, ठीक है। लोमहर्ष, ठीक है, लोहम ने लोमहर्ष था इसका नाम। अब जो लोमहर्ष था इसका पुत्र कौन था? ये उग्रसभा, उस उग्रसभा इसका पुत्र था, तो इसने अपने पुत्र को ये दे दिया था, ठीक है। ऐसे धीरे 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 करके ये आगे बढ़ता चला आया और आज हम लोगों के पास ये है, ठीक है। ये सभी पुराण जो हैं ये सभी कौन? उग्रसभा, लोमहर्ष और इसके बाद में जो वेद व्यास हैं ये सभी लोग पुराणों से संबंधित हैं, ठीक है, और ये सभी पुराण संकलन से जुड़े हुए हैं। इसके बाद में इसमें एक पॉइंट भी दिया जा रहा है कि पुराणों के संकलनकर्ताओं में से एक है व्यास, ठीक है। व्यास द्वारा महाभारत का संकलन किया गया था। महाभारत का लेखन कार्य आज से 1500 वर्ष पूर्व किया गया था, ठीक है। इसके बाद में सातवां प्रश्न दिया जा रहा है कि निम्नलिखित में से आर्यभट्टियम किसने के लेखक कौन है? इसका आंसर तो आपको देना ही होगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसमें ऑप्शन चार पूछे जा रहे हैं, option A Vyas, option B Mayank, option C Aryabhata, option D Chanakya. तो इसका जो सही आंसर है वो है आर्यभट्ट। आर्यभट्ट ने ही आर्यभट्टियम लिखी थी और ये बहुत ही महान गणितज्ञ भी थे। इसके विषय में पूरी व्याख्या दी जा रही है, इसको आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो कुछ व्याख्या में दिया कि आर्यभट्टियम के लेखक आर्यभट्ट थे। गणितज्ञ तथा खगोल शास्त्री आर्यभट्ट ने संस्कृत में आर्यभट्टियम नामक पुस्तक लिखी थी, ठीक है। ये एक महान ज्योतिषविद भी थे। उन्होंने अपनी पुस्तक में लिखा कि दिन और रात पृथ्वी के अपनी धुरी पर चक्कर काटने की वजह से होता है, ठीक है। ये इन्होंने बहुत ही पहले बता दिया था, ठीक है। और उन्होंने ये भी बताया था कि उन्होंने ग्रहण के बारे में वैज्ञानिक तर्क तर्क भी दिए थे। जो ग्रहण पड़ता है इसके बारे में भी वैज्ञानिक तर्क दिए थे और उन्होंने वृत्त की परिधि को मापने की विधि भी ढूंढ निकाली थी, ठीक है। जो जो विधि उन्होंने जो वृत्त की परिधि को निकालने की जो विधि उन्होंने ढूंढी थी वो आज जो विधि निकाली गई है, ठीक है, ये उतनी ही पहले सटीक थी, उतनी ही सही थी जो कि आज जिस विधि का हम लोग प्रयोग करते हैं, ठीक है, ये बिल्कुल सही विधि थी। इसके बाद में हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट को। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और इसका आंसर भी आप सभी लोगों के समक्ष आ चुका है। तीन इसमें कथन दिए जा रहे हैं। शून्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं? ऑप्शन ए अर्थात पहला कथन, भारत के गणितज्ञों ने शून्य के लिए एक नए चिन्ह का आविष्कार किया था, ठीक है, जो कि जीरो था, ठीक है, आप लोग समझिएगा। इसके बाद में दूसरा कथन दिया जा रहा है, गिनती की ये, गिनती की यह पद्धति सबसे पहले अरबों द्वारा अपनाई गई, तब यह यूरोप में भी फैल गया। अर्थात जो शून्य भारत के गणितज्ञों ने जो शून्य का आविष्कार किया था, इसको सबसे पहले किसने अपनाया था? अरबों ने, और फिर धीरे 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 ये पूरे यूरोप में फैल गई थी। इसके बाद में तीसरा कथन दिया रहा कि रोम के निवासी शून्य का प्रयोग किए बगैर ही गिनती करते थे पहले, ठीक है, प्राचीन काल में जो रोम के निवासी थे ये शून्य का प्रयोग नहीं करते थे, बिना शून्य के प्रयोग की गिनती करते थे, लेकिन आज इसका प्रयोग किया जाता है। अब शून्य का महत्व कितना है आप लोग जानते हैं? अगर ये किसी संख्या के आगे लगाया जाए तो ये कुछ नहीं है, अगर इसके पीछे लगा दिया जाए तो उसकी ताकत को दो गुना कर देता है, दस गुना कर देता है उसकी ताकत को, समझे। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जो तीन कथन दिए जा रहे हैं तीनों कथन सत्य हैं, ठीक है, उपरोक्त तो सभी कथन सत्य हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को। क्वेश्चन नंबर नाइन में पूछा जा रहा है कि शिल्पाधिकारम, शिल्पाधिकारम की रचना निम्नलिखित में से किसने की है? शिल्पाधिकारम, ठीक है, शिल्पाधिकारम है। ऑप्शन ए वाल्मीकि ने, ऑप्शन बी शीतले सत्यनार ने, इसके बाद में ऑप्शन सी कालिदास ने, ऑप्शन डी इलांगो ने। चलिए इसका आंसर जल्दी से हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, कुछ ऐसे ही प्रश्न महत्वपूर्ण है। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका आंसर डी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात इलांगो ने इसकी रचना की है, ठीक है। शिल्पाधिकारम, शिल्पाधिकारम एक प्रसिद्ध तमिल, एक प्रसिद्ध तमिल महाकाव्य है जिसकी रचना इलांगो द्वारा लगभग 1800 वर्ष पूर्व की गई थी। इसमें कोवलम नाम के एक व्यापारी की कहानी दी गई जो कि पुहार में रहता था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेन को, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। मणिमेखलई, मणिमेखलई की रचना निम्नलिखित में से किसने की थी? ऑप्शन ए वाल्मीकि ने, ऑप्शन बी शीतले सत्यनार ने, ऑप्शन सी कालिदास ने, ऑप्शन डी इलांगो ने। तो मणिमेखलई की रचना किसने की थी? जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात शीतले सत्यनार ने, ठीक है, मणिमेखलई नामक महाकाव्य तमिल के एक व्यापारी, ये एक व्यापारी थे शीतले सत्यनार, ठीक है, इनके द्वारा लगभग आज से 1400 वर्ष पूर्व किया गया था, ठीक है, ये 1400 वर्ष पूर्व लिखा गया था और इसमें कोवलम तथा माधवी की बेटी की कहानी दी गई है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 11 आप सभी लोगों के समक्ष है, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। मेघदूत निम्नलिखित में से किसकी रचना है? ऑप्शन ए वाल्मीकि की, ऑप्शन बी सितने सतनार की, ऑप्शन सी कालिदास की और ऑप्शन डी इलांगो की। जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात ये कालिदास की रचना है, ठीक है। तो इसके विषय में भी हम आपको विस्तृत रूप से जानकारी देते हैं।
प्रसिद्ध महाकाव्य मेघदूत कालिदास द्वारा रचित है। इसमें एक बिरही प्रेमी बारात, बिरही प्रेमी बरसात के बादल अपने बरसात के बादल को अपना संदेश वाहक बनाने की कल्पना करता है। ठीक है, कालिदास अपनी रचना संस्कृत में लिखते थे। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारह, बारह, ठीक है, ग्यारह ने बारह, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसका आंसर तो सभी को आना ही चाहिए। रामायण की रचना निम्नलिखित में से किसने की थी? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये इसका आंसर आप लोगों को आना चाहिए। जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। Option A Valmiki, option B Sitalaya Satyanarayan ने, ऑप्शन सी कालिदास और ऑप्शन डी इलांगो। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका आंसर ए बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात प्रसिद्ध संस्कृत महाकाव्य जिस, जिसका नाम है रामायण, इसकी रचना वाल्मीकि ने की है और इसे कौशल, कौशल के राजकुमार राम की कथा इसमें वर्णित है। ठीक है, तो राम की कथा तो सभी लोग जानते हैं और आजकल राम मंदिर भी बन रहा है, तो आप सभी लोगों को इसका अच्छे से पता होगा। ठीक है, इसके बाद में कागज का आविष्कार निम्नलिखित में से कहाँ हुआ था? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको इसका आंसर अवश्य देना है। Option A Bharat, option B चीन, ऑप्शन सी यूरोप और ऑप्शन डी अरब। जल्दी से इसका आंसर भी हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका आंसर बी बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात कागज का जो आविष्कार हुआ था ये आज से 1900 वर्ष पूर्व हुआ था। ठीक है, आज से 1900 वर्ष पूर्व चीन में लून नाम के एक व्यक्ति ने किया था। ठीक है, अब इसके बारे में एक पॉइंट भी दिया जा रहा है कि लगभग आज से 1400 वर्ष पूर्व यह तकनीक कोरिया तक पहुंची थी। इसके तुरंत बाद ही जापान तक पहुंच फैल गई और लगभग 1800 वर्ष पूर्व यह बगदाद में पहुंची। बाद में बगदाद से यूरोप, अफ्रीका और एशिया के अन्य भागों में फैली और इस उपमहाद्वीप में कागज की जानकारी बगदाद से ही आई थी, अर्थात जहां पर हम लोग रहते हैं अपने भारत देश में जानकारी बगदाद से आई थी। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आज के इस चैप्टर में इतने ही प्रश्न थे। कुछ महत्वपूर्ण तिथियां दी गई, इनको भी आप लोग याद कर लीजिएगा। पहली तिथि दी जा रही है कि स्तूप का निर्माण की शुरुआत कब से हुई थी, तो ये आज से लगभग 2300 वर्ष पूर्व हुई थी। इसके बाद में दूसरा पॉइंट है अमरावती, ये एक मंदिर है, एक जो तो अमरावती यहाँ पर ये कब बना था, तो ये आज से 2000 साल पहले बना था। ठीक है, अमरावती में। ठीक है, इसके बाद में तीसरा, तीसरी तिथि दिया है कि कालिदास, ये 1600 साल पहले इन्होंने रचना की थी। ठीक है, और ये 1600 पहले, साल पहले थे। इसके बाद में लौह स्तंभ और उसके बाद में भितरी गांव का मंदिर, अजंता की चित्रकारी और जो आर्यभट्ट हैं, ये सभी आज से 1500 वर्ष पूर्व के हैं। ठीक है, ये सभी 1500 वर्ष पूर्व इनकी गाथा हुई है। ठीक है, करेक्ट बात नहीं की जा सकती लेकिन लगभग में बताया जा सकता है। इसके बाद में दुर्गा मंदिर, ये आज से 1400 साल पहले का है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों को दे देते हैं। तो दिया जा रहा है कि हमारे जो दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल है इस पर UPSC की तैयारी स्टार्टिंग से एक प्रॉपर वे में कराई जा रही है, जो कि फ्री में कराई जा रही है और नोट्स भी दिए जा रहे हैं। जिन लोगों को नोट्स चाहिए वो लोग हमें व्हाट्सएप पर मैसेज करके नोट्स को ले सकते हैं। Whatsapp number आप सभी लोगों को सामने है, अर्थात 8577885934। इस पर आप मैसेज करके हमसे व्हाट्सएप नंबर ले, व्हाट्सएप पर मैसेज करके नोट्स को ले सकते हैं। ठीक है, और आप लोगों से एक अनुरोध है कि हमारे Videos को शेयर जरूर कर दिया करें, जिससे कि जो लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं उन तक हमारे Videos पहुंच सके और वो अपनी तैयारी को कर सकें। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।